जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे कि मैं दो तरीके की अगरबत्ती और एक पाउडर्स साथ में रखा हुआ हूँ। और ये है हमारी अगरबत्ती कूपम बेस्ड, मतलब कूपम से बनी हुई raw Agarbatti, और दूसरी है हमारी नॉन कूपम से बनी हुई raw Agarbatti, मतलब नॉर्मल पाउडर से बनी हुई raw Agarbatti. और तीसरा चीज़ सामने मैं रखा हुआ हूँ कुपंम पाउडर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या है कुपंम पाउडर और क्या हमें इसे अगरबत्ती में यूज़ करने से कुछ चेंज मिलेगा, अगरबत्ती की क्वालिटी में चेंज होगी, और क्या इसे हमें यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसके बारे में जो है इस वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि क्या है कुपंम पाउडर। कुपंम पाउडर एक तरह की एक छाल से बना हुआ पाउडर्स है और ये कुछ सुगंधित पेड़, मतलब जो खुशबूदार पेड़ होती है उसकी छाल से बनी हुई पाउडर होती है। और इसमें एक अच्छा सा फ्रेगनेंस होता है जिसे हम अपनी अगरबत्तियों में यूज़ करते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और ये तीन कैटेगरी में मिलती है। जैसा कि आ, इसके कलर्स की बात करूं मैं तो नॉर्मल आपको सॉ डस्ट की तरह दिखेगा, जैसे ब्राउन शेप में जो होता है। और एक पाउडर होती है हमारी रेड टाइप की होती है, मतलब आ, लाल जैसे वो दिखती है। और एक और पाउडर होती है जो कुपम ही कहलाती है, वो हल्की सी येलोनेस होती है उसमें, मतलब येलो कलर की वो पाउडर होती है। तो ये हमारे पास है सॉ डस्ट के कलर में, मतलब ब्राउन कलर में ये कुपम जो है डस्ट है और इसमें भी एक अच्छी सी खुशबू जो है है। और ये हमारी अगरबत्तियों में यूज़ होती है कुपंम पाउडर। अब उससे पहले इससे मैं कुछ अगरबत्तियाँ जो तैयार किया हूँ उसके बारे में बताता हूँ। जैसे कि ये लाल स्टिक में है हमारी, जिसे मैंने कूपम का यूज़ करके इसे बनाया हुआ है, मतलब हमारे प्रीमिक्स पाउडर में कुपंम पाउडर का ऐड करके इसे बनाया गया है। तो क्या इसमें कुछ चेंजेस है बाकी आम जो नॉर्मल raw Agarbatti होती है उसके मुकाबले, इसके बारे में जो है आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि दिखने में तो ये उसी कैटेगरी की ही दिखेगी जैसे raw Agarbatti दिखती है, इसमें कुछ चेंज नहीं होता, दिखने में चेंज नहीं होता, बाकी कुछ कुछ चीज़ें होती है उसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे कि इसकी जो स्मेल होती है, मतलब नॉर्मल raw Agarbatti के मुकाबले इसकी खुशबू में थोड़ी सी चेंज आ जाती है। मतलब जिस टाइप की हमारी raw Agarbatti होती है, जैसे कि ये हमारी नॉर्मल raw Agarbatti है, ये नॉर्मल होती है, मतलब इसमें हल्की सी जो चारकोल्स मिले हुए हैं और जो वुड पाउडर मिले हुए हैं उनका एक खुशबू होती है जो कि हमें अच्छा नहीं लगता, मतलब चारकोल की स्मेल इसमें आती है। और इसमें जो है मैंने कुपंम पाउडर ऐड करके बनाया हुआ है। तो इसकी खुशबू की बात करें तो इसमें जो पाउडर्स की स्मेल है वो स्मेल पूरी इसमें आ चुकी है, और जो चारकोल की बू और हमारी वुड पाउडर की हल्की खुशबू आती है जलने के बाद। जैसा कि आप Raw Agarbatti कभी जलाएंगे तो उसमें से एक हल्की खुशबू निकलती है जो कि चारकोल के जैसा होती है, मतलब चारकोल जलने के बाद जो स्मेल होती है वही स्मेल होती है। लेकिन इस Raw Agarbatti में अगर हम इसे जलाएं, अगर रॉ ही जलाएं तो इसमें हल्की जो है खुशबू आती है, वो आती है हमारी कुपंम पाउडर के। और उसके बाद अगर हमें इसे डीपिंग का प्रोसेस करें तो डीपिंग के प्रोसेस में ये थोड़ी सी हमें मदद करेगी हमारे जो परफ्यूम्स होंगे उसके फ्रेगनेंस को थोड़ा सा कन्वर्ट करने में, मतलब थोड़ा सा तेज करने में। तो उसके लिए ये पाउडर हमें यूज़ करना होता है, कुपंम पाउडर। तो ये बात हो गई Raw Agarbatti की। और क्या हमें यूज़ करना चाहिए या नहीं चाहिए? देखिए, अगर आपको एक अच्छी क्वालिटीज़ में अगरबत्तियाँ चाहिए, अभी मार्केट में आप एक्सपेंड करना चाहते हैं अपनी अगरबत्ती को, मतलब अच्छे से बेचना चाहते हैं, अच्छे से मार्केटिंग करना चाहते हैं, तो बिल्कुल कुपम डस्ट का यूज़ कीजिए। और ये कुछ ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता, इसका प्राइस मिनिमम आपको मिलेगा 35 से 40 रुपये केजी के अंदर। और यूज़ करने का तरीका जो है मैं आपको बताता हूँ। आपको एक वन के जी प्रीमिक्स पाउडर में डेढ़ से दो सौ ग्राम के बीच में इसे यूज़ करना है। और जहाँ तक इसका जो यूज़ करने का तरीका है वो ये है कि अगर अगर आप सौ डस्ट की जगह में प्योर कुपंम पाउडर का ऐड करते हैं तो वो और अच्छी बात है। और अगर 50-50 में देना चाहते हैं तो आप वुड पाउडर और कुपम डस्ट दोनों को 50-50 रेशियो में आप अपने अगर प्रीमिक्स पाउडर के अंदर डाल सकते हैं। मान के चलिए अभी 60-40 का जो रेशियो होता है चारकोल और वुड पाउडर में, तो 600 ग्राम हमारा चारकोल होता है और 400 ग्राम हमारा वुड डस्ट होता है। तो 400 ग्राम वुड डस्ट में आप 200 ग्राम कुपंम पाउडर और 200 ग्राम वुड डस्ट दोनों मिला के कॉम्बिनेशन बना के आप प्रीमिक्स पाउडर के लिए यूज़ कर सकते हो। तो यही था आज का ये वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और कोशिश करें कि आप कुपंम पाउडर का यूज़ अपनी अगरबत्तियों में ज़रूर करें। मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक में नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।